8.4 फ्रांसीसी क्रांती इंग्लेंड की क्रांती और अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के बाद 1789 से 92 के बीच हुई क्रांती हैं, जिसे हम फ्रांसीसी क्रांती के नाम से जानते हैं। इसे विश्व की सबसे अधिक प्रभावित करने वाली घटना में गिना जाता है। सत्रवी शताब्दी में फ्रांस में भी इंग्लेंड की तरह निरंकुष राजाशा स्थापित थी। वहां भी इंग्लेंड की तरह राजाओं को नै कर लगाने के लिए अपने प्रतिनिदी मंडल से अनुमती लेने की प्रथा थी। इसके लिए एक सभा जिसे स्टेट जेनरल कहा जाता था उस समय फ्रांसीसी समाज तीन श्रेडी में विभाजित था। राजा से कोई कर नहीं लेते थे। टाइत नामक धार्मिक कर की वसूली करते थे। वकील आदी थे, किसान और कारिगर थे, छोटे किसान भूमी नौकर आदी थे। जिनकी कुल आबादी संत्यानवे दशमलो 5 प्रतिशत थे। राजा जब सलाह के लिए तीन स्टेटों को बुलाते थे, तो हर एक स्टेट का अपना मत अधिकार था। इसमें पहले दो स्टेट को स्विकारे होता था। वही पारित हो सकता था। जबकि संत्यानवे प्रतिशत आबादी को प्रतिनिधित तो करता था। वह पहले दो स्टेट के बिना किसी प्रस्ताव को प्रस्तावित नहीं करप सकता था। इसका सीधा मतलब पहले दो स्टेट को ही निर्णय का अधिकार था। फ्रांस की जनता सदी के अंत में निरंकुष राजाओं सामंत से तरस्त थी। इस वज़ा से फ्रांस का मध्यवर्ग फ्रांस से सामंत शाही खत्म कर ऐसे राज के व्यवस्था चाहता था जो फ्रांस के व्यपार और उद्यों को उनके हितों में कानून बनाए। वे लोग लौक, रूसो, दिदेरो जैसे विचारधारा से प्रभावित थे जो लोकतांत्रिक विचारधारों से प्रभावित थे इसे बीच अमेरिका में भी क्रांती हुई जिसमें फ्रांस के सैनिकों ने भी भाग लिया और यह विचार फ्रांस से अमेरिकी क्रांती कारियों के बीच फैला सन 1774 में जब लुई सोलावां फ्रांस के गद्दी पर बैठा तब उसे वित्तिय संकट का सामना करना पड़ा इससे निपटने के लिए सारे उपाय असफल रहे लुई सोला ने 5 माई 1786 में नए करों के प्रस्ताव के लिए तीन सभा को बुलाया जिसमें से पहले वद दूसरे में 300 प्रतिनिधी वद तीसरे स्टेट के 600 प्रतिनिधी जो सम्रिद्ध वर्ग के थे 40,000 शिकायत पत्रों में इस वर्ग के लोगों ने अपनी समस्या को प्रतिनिधी के साथ भेजी गई स्टेट जनरल के नियमों के अनुसार प्रतेक स्टेट को केवल मत देने का अधिकार होगा जिसे रूसों ने The Social Contract में प्रस्तूत किया इस मत को अस्विकार कर दिया गया जिसका विरोत सभा से बाहर जाकर तीसरे स्टेटों के प्रतिनिधियों ने अपने को फ्रांसेसी राश्ट्र प्रवक्ता मानते थे और उसने अपने को राश्ट्री असेम्बली घूशित कर दिया 20 जून सन 1789 में वर्साय सिटी के इंडो टैनिस कोड में लोगों ने शपत ली और राजा की शक्ती को कम करने के लिए एक लोगतांतरिक सम्विधान के निर्माण में जुट गये हैं जिसका बाकी वर्गोद्वारा भारी विरोध हुआ गाउं में किसानों ने सामंतों के खिलाफ बगावत कर दी शहरों में खाने पीने की चीजों को लोगों के पहुँच से बाहर कर दिया गया सारे फ्रांस में अराजक्ता के फैले भै का माहौल खड़ा कर दिया कुलीन जमिदार जमिदारी छोड़ भाग कर पडोसी देशों में शरण ले लिया किसानों के विद्रो की गती को देखते हुए 4 से 11 अगस्त 1789 समविधान एसेमली ने करों करतव और बंधनों वाली सामंती व्यवस्था को जड़ से खत्म कर देने का आदेश दिया इसमें सामंती अधिकार तथा चर्च द्वारा लिये गए कर को बिना मुआवजे के खत्म किया गया और कुछ महीने बाद चर्च की जमीनों को सरकार के हक से लेकर निलाम कर दिया इसी के साथ नय समविधान बनने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई नागरिकों के अधिकारों की घोषना पहला कदम था 26 अगस्त 1789 को असमली ने पुरुष महीला के अधिकार की घोषना की और इस घोषना के फल स्वरूप महीलाओं को मत अधिकार नहीं दिया गया उन्हें पुरुष और नागरिक अधिकारों के दायरे से बाहर रखा गया सन 1799 के शुरुवात में इसका विरोध प्रारंब हो गया उन्होंने महिलाओ नागरिकों के अधिकार का घोशना पत्र जारी किया जिसे असेंबली में अस्विकार कर दिया गया अन्तता बीसवी सदी की शुरुवात में महिलाओं को मताधिकार मिल गए